ओम श्री गणेशाय नमः। मैं आपको आज एक संकष्टी गणेश जी की कहानी सुना रही हूँ। वैसे तो हर त्योहार पे मेरी सासू माँ हमें ये कहानी सुनाती थी, अब तो वो नहीं है, फिर भी हम अब भी हर त्योहार पर ये कहानी ज़रूर कहते हैं। तो सुनिए एक मेंढक और मेंढकी की कहानी। एक मेंढक और मेंढकी थे। मेंढकी गणेश जी की बहुत बड़ी भक्त थी और हर समय जय गणेश काटो कलेश, जय गणेश काटो कलेश, जय गणेश काटो कलेश जपती रहती थी। तो मेंढक को बहुत गुस्सा आता था। एक दिन वह गुस्से में बोला कि तू बार बार दूसरे पराये मत का नाम क्यों जपती है, मेरा नाम जपा कर, मैं तेरा पति हूँ। तो बोली ये कोई पराये व्यक्ति थोड़ी है, ये तो गणेश जी भगवान है, सबके दुखों को दूर करते हैं, सबका संकट हरते हैं, सबके कार्य सफल बनाते हैं। और वो जय गणेश काटो कलेश, जय गणेश काटो कलेश, जय गणेश काटो कलेश जपती रही। एक बार मेंढक को बहुत ज्यादा गुस्सा आ गया और उसने मेंढकी से बोला, अब के तूने ये नाम जपा तो मैं तुझे जान से मार दूंगा और तू मेरा नाम जप। अब मेंढकी डर गई, क्योंकि मरने से तो हर कोई डरता है। उसने क्या किया, गणेश जी का नाम छोड़ के जय मेंढक महाराज, जय मेंढक महाराज जपने लगी। इतने में एक शिकारी आ गया और मेंढक मेंढकी दोनों को पकड़ कर ले गया और एक चूल्हा जलाया, माटी की हांडी में दोनों को उबालने के लिए रख दिया। अब पानी गर्म होने लगा तो मेंढक घबराया, अब तो हम मरे। अब मेंढक, उसने देखा मेंढकी तो अभी जय मेंढक महाराज जय मेंढक महाराज जप रही थी। वो बोला, अरे मेंढकी तू मेरा नाम जपना छोड़, उसी का जप जिसका पहले जपा करती थी। बोली नहीं मैं तो नहीं जपूंगी, तुमने ही तो मना किया था, अब तो मैं तुम्हारा ही नाम जपूंगी, जय मेंढक महाराज, जय मेंढक महाराज। अब मेंढक और पानी गर्म हो गया, अब तो मेंढक बहुत घबरा गया। बोले अरे मेंढकी तू मेरा नाम जपना छोड़, तू कहती थी ना वो सबके संकट दूर करते हैं, सबकी रक्षा करते हैं, तो तू उन्हीं का नाम जप जिससे हमारा संकट दूर हो जाए, हमारे प्राणों की रक्षा हो जाए। तो मेंढकी बोली देखो मैं तो एक ही शर्त पर जपूंगी। बोले क्या? बोली मैं तो उनका नाम तभी जपूंगी जब तू मेरे साथ जपोगे, नहीं तो मैं नहीं जपूंगी। अब बेचारा मेंढक मरता क्या ना करता, बोला अच्छा चल मैं भी जपता हूँ। और दोनों मिलकर जपने लगे, जय गणेश काटो कलेश, जय गणेश काटो कलेश, जय गणेश काटो कलेश। भगवान की माया से प्रेरित होकर गाय वहां आई और हांडी में लात देके मारी। हांडी दूर जाके गिरी और टूट गई और मेंढक मेंढकी दोनों अपनी जान बचाकर भाग निकले। तो इस तरह से गणेश जी ने उन दोनों की रक्षा कर दी। तो इसलिए जो भी गणेश जी का नाम का जाप करता है, उनकी कथा सुनकर सच्चे मन से उनका नाम का जाप करता है, गणेश भगवान सबके संकट दूर करते हैं। बोलो गणेश जी महाराज की जय।
और प्रार्थना भी करते हैं, हे गणेश जी महाराज, जैसे आपने उन मेंढक मेंढकी की रक्षा करी, उनके प्राण बचाए, उनका संकट दूर किया, ऐसे ही हमारे भी सारे परिवार के संकट दूर करना, हमारे घर में सुख शांति देना और हमारे सारे विघ्नों को दूर करके घर में सुख शांति आ जाए, ऐसी कृपा करना। बोलो गणेश जी महाराज।